हेलो दोस्तों दोस्तों कैसे हो आप सब? आपका भाई हाजिर है नई वैकेंसी के साथ। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है कि आज जो वैकेंसी आ रखी है वो आ रखी है power system operation corporation limited की तरफ से। यहाँ पे बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी निकाला गया है। बढ़िया कैसे है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ऑल ओवर इंडिया में किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। सबसे बढ़िया बात यहाँ पे ये आती है कि यहाँ पे आपका कोई एग्ज़ाम नहीं होने वाला, मतलब कि कोई आपका एग्ज़ाम नहीं होगा, बस आपका इंटरव्यू के बेस पे और जीडी के बेस पे, मतलब कि ग्रुप डिस्कशन के बेस पे आपका यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है, ठीक है। और जो आपकी सैलरी रहेगी वो आपकी सैलरी रहेगी इनिशियल जो आपकी सैलरी रहेगी साठ हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से सैलरी रहेगी, प्लस टी ए डी अलग से आपको दिया जाएगा, ठीक है। जो आपकी सैलरी इनिशियल इन हैंड बैठेगी वो आपकी सिक्सटी सेवन थाउजेंड आपको सैलरी देखने को मिलेगी। तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, अप्लाई जरूर कर दीजिएगा अगर आप एलिजिबल होते हैं तो। रही बात एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, ये मैं आपको वीडियो के शुरुआत में बताने वाला हूँ ताकि आप में से किसी का भी टाइम वेस्ट ना हो। जो बच्चा एलिजिबल है अप्लाई कर सकता है वो वीडियो को कंटिन्यू करना, और जो अप्लाई नहीं कर सकता कोई बात नहीं, आप डायरेक्टली वीडियो को स्किप कर सकते हैं लाइक करने के बाद। और कमेंट बॉक्स के अंदर अपनी ब्रांच और अपने ट्रेड को ज़रूर से मेंशन कर देना मेरे भाई, ताकि आने वाली जॉब्स अपडेट आपको अपनी ब्रांच और आपको अपनी ट्रेड से रिलेवेंट देखने को मिले, ताकि आप सभी को फ़ायदा हो, ठीक है। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया मेरे भाई, वीडियो को लाइक कर देना। जब भी आप वीडियो को लाइक करते हैं तो हमको मोटिवेशन मिलता है ऐसी बेहतरीन वीडियो बनाने का, और ये वीडियो ऑटोमेटिकली उन लोगों तक पहुंच जाता है जो कि यहाँ पे एलिजिबल रहने वाला है। तो यहाँ पे जो आपका लाइक का टारगेट रहेगा 350 प्लस आपको लाइक करवा देना है। इतना मुझे प्यार करते हैं, मेरे को पता है 350 से ज़्यादा ही लाइक करवा देंगे, ठीक है। रही बात एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, उसके बारे में मैं आपको अभी बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे बी बी टेक वाले अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने बी किया है या फिर अगर आपने बी टेक कर रखा है तो आप एलिजिबल रहेंगे। आईटीआई वाले और डिप्लोमा कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते। कोई देख रहा है तो वीडियो को स्किप कर देना, कमेंट बॉक्स में अपनी ब्रांच और अपने ट्रेड को मेंशन कर देना। आने वाली जॉब्स अपडेट आपको अपनी ब्रांच और आपको अपने ट्रेड से रिलेवेंट देखने को मिल जाएगी, ठीक है। जो वैकेंसी आपका रहने वाला है आपका रहेगा power system operation corporation limited की तरफ से। पावर की कंपनी है तो इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट आपको यहाँ पे जरूर से देखने को मिलेगा, उसी के लिए वैकेंसी निकाला गया है। इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड जितनी भी ब्रांचेज है वो यहाँ पे आपको एलिजिबल देखने को मिलेगी, ठीक है। दो टाइप की आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी, असिस्टेंट मैनेजर का और एग्जीक्यूटिव ट्रेनिंग का वैकेंसी देखने को मिलेगा, जिसको आप कहते हैं ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग, लाइक वही असिस्ट आप एग्जीक्यूटिव ट्रेनिंग आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। पीएसयू का सेक्टर है जहाँ पे एग्जीक्यूटिव हो जाता है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के कुछ पॉइंट हाईलाइट कर रखे हैं। क्वालिफिकेशन आपका यहाँ पे होना चाहिए, आपने Gate 2022 दिया होना चाहिए, उसके मार्क्स आपके पास होने चाहिए, उसका स्कोर कार्ड आपके पास होना चाहिए, ठीक है। Gate 2022 वाले अप्लाई कर सकते हैं, 2021-20 वाले अप्लाई नहीं कर सकते, यहाँ पे साफ साफ मेंशन कर दिया गया, जो कि आगे मिलेगा, मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ। अगर कोई देख रहा है वीडियो को डायरेक्टली स्किप कर दीजिएगा मेरे भाई, आपके काम का नहीं है, ठीक है। असिस्टेंट मैनेजर के अंदर देख सकते हैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियर वाले अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। एग्जीक्यूटिव ट्रेनिंग के लिए भी इलेक्ट्रिकल इंजीनियर वाले अप्लाई कर सकते हैं। अपर एज लिमिट की बात करें 28 साल यहाँ पे अपर एज लिमिट दे रखा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं इकतीस सात दो हज़ार बाईस यहाँ पे एज लिमिट दिया गया है, जो कि आप यहाँ पे देख पाएंगे। सैलरी की बात करें यहाँ पे साठ हज़ार से लेके एक लाख अस्सी हज़ार रुपये आपके यहाँ पे सैलरी रहने वाला है। एग्जीक्यूटिव ट्रेनिंग का ई थ्री आपका यहाँ पे रहेगा, ई थ्री लेवल की रहेगी, और असिस्टेंट मैनेजर का भी ई थ्री रहेगा, साठ हज़ार से लेके एक लाख अस्सी हज़ार यहाँ पे आपका सैलरी देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं बी बी टेक किया है, बी एस सी कर रखा है इंजीनियरिंग के अंदर, इंटीग्रेटेड ड्यूअल डिग्री कर रखा है, तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपका सिक्सटी फाइव परसेंट आपके यहाँ पे होने चाहिए, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। ब्रांचेस की बात करें यहाँ पे, यहाँ पे जो ब्रांचेज एलिजिबल है इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल पावर में कर रखा है, या इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स में कर रखा है, या फिर पावर सिस्टम में कर रखा है, पावर इंजीनियरिंग कर रखा है, ठीक है, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। बेसिकली आपका इलेक्ट्रिकल से रिलेवेंट ब्रांचेज आपको देखने को मिलेगी। और यहाँ पे कुछ पोजीशन के लिए एम ई एम टेक वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, जो कि आपका असिस्टेंट मैनेजर की पोजीशन देखने को मिलेगी, जिसमें एम ई एम टेक वाले अप्लाई कर सकते हैं। एम एस सी कर रखा है इंजीनियरिंग के अंदर, तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे, ठीक है। सिक्सटी फाइव परसेंट आपके यहाँ पे होने चाहिए, ठीक है। रिक्वायर्ड डिसिप्लिन के अंदर आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये सारे डिसिप्लिन रिक्वायर्ड है, तो आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। बात कर लेते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा ओबीसी कैटेगरी को तीन साल का, एससी एसटी कैटेगरी को पाँच साल का, और जो पीडब्ल्यूडी कैटेगरी है उनको दस साल का एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा, जो कि गवर्नमेंट नॉर्म्स के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। सिलेक्शन प्रोसेस आपके क्या रहेगा, इंटरव्यू के बेस पे आपका सिलेक्शन होने वाला है, ठीक है। यहाँ पे देख, देख सकते हैं क्वालिफाइंग इन इंटरव्यू यहाँ पे यूआर के लिए चालीस परसेंट लाने जरूरी है, ईडब्ल्यूएस के लिए चालीस परसेंट और ओबीसी एससी एसटी के लिए तीस परसेंट लाने जरूरी है। अगर इससे इंटरव्यू में कम आते हैं तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे, डायरेक्टली यहाँ पे बता दिया गया है। Gate आ, gate के हिसाब से आपके यहाँ पे वेटेज रहेगा, मैं आपको बता देता हूँ। Gate के अंदर जितने मार्क्स आए हैं उसका 85%, ग्रुप डिस्कशन आपका जीडी रहेगा तीन परसेंट, पर्सनल इंटरव्यू रहेगा उसका आपका बारह परसेंट होने वाला है। टोटल हंड्रेड परसेंट यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। Group discussion will not have any qualifying marks, अगर आपके ग्रुप डिस्कशन में फेल भी हो जाते हो तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं, यहाँ पे ये मेंशन कर दिया गया है। यहाँ पे बता दिया गया है ओनली Gate 2022 वाले ही अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका 2022 से पहले का Gate है उसको यहाँ पे वैलिड नहीं रहेगा, तो मैं आपको पहले ही यहाँ पे बता देता हूँ। सैलरी के बारे में बता दिया गया है, असिस्टेंट मैनेजर का सैलरी क्या रहेगा, साठ हज़ार से लेके एक लाख अस्सी हज़ार तक रहेगा। एग्जीक्यूटिव ट्रेनिंग का वैकेंसी सैलरी क्या रहेगा, ई थ्री का रहेगा साठ हज़ार से लेके एक लाख अस्सी हज़ार तक सैलरी आपका देखने को मिलेगा। एक साल का आपके यहाँ पे ट्रेनिंग आपको देखने को मिलेगा, जो कि यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे सर्विस बॉन्ड आपको यहाँ पे साइन करना पड़ेगा, एक लाख से लेके यहाँ पे एक लाख का साइन करना पड़ेगा for a general OBC EWS category, पचास हज़ार का साइन करना पड़ेगा S C S T P W D candidate को, जो कि बच्चे के लिए इसलिए साइन करवाते हैं कि अगर आप छोड़ के चले जाते हैं तो आपको ये अमाउंट पे करनी पड़ेगी।
ठीक है, कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पे आपको एप्लीकेशन लिंक रहेगा, वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, जो कि एक्टिवेट होगा चौबीस पाँच दो हज़ार बाईस को एक्टिवेट होगा। ठीक है, अगर आप अप्लाई की वीडियो चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं आपके लिए अलग से अप्लाई का वीडियो बना दूंगा। लास्ट डेट इसका जो रहेगा छब्बीस पाँच दो हज़ार बाईस इसका लास्ट डेट रहने वाला है। पाँच सौ रुपये का आपको यहाँ पे चालान कटवाना पड़ेगा, जो कि यहाँ पे दे रखा है। पाँच सौ रुपये आपको यहाँ पे पे करने पड़ेंगे, यहाँ पे पहले ही मेंशन कर दिया गया है। ठीक है, तो अगर आपको कुछ भी डाउट है, कुछ भी पूछना है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मेरे भाई आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको जॉब की नीड है, एंड कमेंट करके जरूर बताना कि आपकी ब्रांच और आपका ट्रेड कौन सा है, ताकि आने वाली जॉब्स अपडेट आपकी ब्रांच और आपके ट्रेड से रिलेवेंट आपको देखने को मिले। ऑल द वेरी बेस्ट, जय हिंद।